अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, welcome to our YouTube channel B B C knowledge. दोस्तों, यूं तो आपने कई तरह की यूनिक व्हीकल्स देखी ही होंगी, पर क्या आपने कभी प्लास्टिक के पीसेस से बनी कार देखी है या फिर एक ऐसी लग्जरी बस जो कि एक महल जैसी है? अगर नहीं तो आज की वीडियो आपके लिए ही है। आज हम आप सबको कुछ ऐसे हैरानकुन व्हीकल्स दिखाने वाले हैं जो इतने अनमोल और अनोखे हैं जिसे आप सब देखकर दीवाने हो जाएंगे। तो चलिए वक्त ज़ाया किए बिना वीडियो शुरू करते हैं। नंबर एक पर है ट्रांसफार्मर कार। दोस्तों, ये कार सिर्फ एक कार ही नहीं बल्कि एक ट्रांसफार्मर रोबोट भी है। ये पलक झपकते ही एक रोबोट से कार में बदल जाती है। इस कार में दो लोगों के बैठने की जगह है। इस कार को जापान के इंजीनियर्स ने बनाया है जो आपको मिनटों में हैरान कर देती है। इस कार को बनाने में बहुत सा पैसा और वक्त लगा था। नंबर दो पर है बुलेट प्रूफ कार। दोस्तों, ये कार दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्ग कार है क्योंकि ये एक बुलेट प्रूफ कार है जो बड़ी से बड़ी बंदूक की गोली को भी बर्दाश्त कर जाती है। टेक्सास में मौजूद एक कार कंपनी ने इस कार को बनाया है। इस कार के मालिक ने इस कार को टेस्ट करने के लिए एक शानदार तजर्बा किया। वो गाड़ी में बैठ गए और अपने एम्प्लॉय को कार पर फायर करने को कहा। एम्प्लॉय ने कार पर फायर किया और हैरानी तौर पर कंपनी के मालिक बुलेट प्रूफ गाड़ी की वजह से महफूज रहे। दोस्तों, इस गाड़ी के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। नंबर तीन पर है लीगो बुगाटी। दोस्तों, आपने बुगाटी की कार के बारे में तो ज़रूर सुना होगा। अब बुगाटी ने ऐसी गाड़ी तैयार की है जो कि लीगो से बनी है। लीगो दरअसल प्लास्टिक की तरह के होते हैं। तमाम किस्म के खिलौने लीगो से ही बनाए जाते हैं और इस कार को बनाने में दस लाख लीगो पीसेस का इस्तेमाल किया गया और इसे लीगो कंपनी ने खुद बनाया है। ये पहली गाड़ी है जो लाखों लीगो से बनी है, लेकिन फिर भी ये आम गाड़ी की तरह ही चलती है और इसकी स्पीड तकरीबन बीस किलोमीटर की है। इसके वज़न की बात की जाए तो इसका वज़न तकरीबन साढ़े सात सौ किलोग्राम है। इस गाड़ी में टेक्निकल फिटिंग भी लीगो की है और इसी वजह से ये गाड़ी इतनी खूबसूरत भी बन जाती है। नंबर चार पर है फ्रूयन। दोस्तों, ये है दुनिया की सबसे बेहतरीन बस जो किसी महल से कम नहीं। इस कमाल की बस में तीन टीवी जॉइंट लगे हुए हैं और इसकी छत पर मौजूद है एक बाथ टब जिससे आप नहाते हुए रिलैक्स कर सकते हैं। इस बस के साथ ही आपको एक जदीद हेलीकॉप्टर भी मिलता है जो आप इस बस की छत पर लैंड भी कर सकते हैं। इस बस पर बेडरूम से लेकर टॉयलेट तक सब कुछ मौजूद है। हालांकि ये बस बेचने के लिए अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन इसकी कीमत तकरीबन चालीस करोड़ रुपए की बताई जाती है।
नंबर पाँच पर है सुपरसोनिक कार। दोस्तों, ये है दुनिया की तेज़ तरीन कार। इस कार को बनाने के लिए तकरीबन बारह साल का अरसा लग गया। इस कार का कॉन्सेप्ट दो हज़ार सात में शुरू हुआ था और इसका मकसद दुनिया की सबसे तेज़ तरीन कारों के रिकॉर्ड्स को तोड़ना भी था और ये इस मकसद में कामयाब भी रही। और हैरानी की बात यह है कि ये कार दो किलोमीटर के फासले को सिर्फ तीन सेकंड में ही तय कर लेती है और ये अपने बूस्ट जेट इंजन की वजह से सोलह सौ किलोमीटर की रफ्तार तक दौड़ सकती है। तो दोस्तों, ये थी दुनिया के कुछ बेहतरीन व्हीकल्स। इनमें से कौन सी व्हीकल आपको सबसे अच्छी लगी कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगली किसी ऐसी ही अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।